हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? Welcome to my new vlog. तो फ्रेंड्स, सुबह हो गई है और आज हस्बैंड की और बेटे की छुट्टी थी तो थोड़ा लेट ही उठे, चाय वाय पी। तो किचन में थोड़ा सा सामान था जो फैला हुआ था वो रख रही थी। और तो सुबह सुबह क्या ही काम होता है, ये ये लड्डू बनाए थे, धनिया के लड्डू। गर्मियों में तो बड़े ही स्वाद लड्डू बने हैं। तो चाय वगैरह पी ली थी। तो रात को मैं ना सूट स्टिच कर रही थी, ये वाला देख रहे हो, ये इसके कमीज़ तैयार कर दिया था, स्लीव्स स्लीव्स तैयार कर दी थी, लेकिन वो अटैच करनी रहती थी और इसका ट्राउज़र रहता था। काफ़ी लेट हो गया था तो मैंने छोड़ दिया और ऐसे ही सब छोड़ के मैं सो गई थी। फिर सोचा कि बाद में मैं करूँगी। तो अभी देखना, सुबह थोड़ी सी बारिश होके हटी थी, झाड़ू वाड़ू सब पड़ा हुआ था और ये सूट स्टिच होने को आए थे। काफ़ी सारे सूट स्टिच होने को आ रखे हैं और मुझे टेंशन भी हो रही है, पता नहीं मैं कैसे स्टिच करके दूँगी, इतने सारे टाइम बहुत कम है। अभी तीज जो सावन चल रहा है इसमें तीज देते हैं, उसके ये सूट आए हुए हैं और मुझे ये आठ या नौ तारीख तक मुझे देने हैं सूट स्टिच करके। तो मैं वही देख रही थी कि कितने सूट हैं, कब स्टिच करने हैं, कौन सा कब देना है, वही सब देख रही थी। ये जितने भी थैले आप देख रहे हो सब में किसी ना किसी के सूट रखे हैं स्टिच करने, यहाँ पे भी सूट रखे हुए हैं। तो फिर मैंने सोचा जो रात को सूट मैं छोड़ के सोई थी, आ, सोचा पहले वही कंप्लीट कर ही देती हूँ और बाकी जो होगा वो मैं बाद में करूँगी। सुबह सुबह कियान अभी तक नहीं उठा था, सो रहा था, तेजू उठ गया था और हस्बैंड भी उठ गए थे, वो नहा नहा लिए थे। मैंने चाय वाय पी के और थोड़ी देर बाद मैं मशीन पे बैठ गई थी। ये सूट मैंने कंप्लीट किया, तो बस यही कर रही थी मैं इसका। इसके बाद ट्राउज़र स्टिच किया और यहाँ पे मैंने तेजू से अपने चश्मे मंगाए। एक्चुअली स्पेक्स के बगैर थोड़ा सा स्टिचिंग का काम करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो बस वही कर रही थी। दोस्तों आ, मेरी वीडियो को पूरा देखना और अच्छा लगे तो लाइक भी करना, शेयर करना और मेरे चैनल को ज़रूर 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 सब्सक्राइब करना। तो मुझे आपकी बहुत सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। बीच बीच में मैं वीडियो बहुत ज़्यादा टाइम तक मैं डाल नहीं पाती, बहुत दिनों बाद मैंने वीडियो डालना स्टार्ट किया है, तो प्लीज़ सपोर्ट करना। और यहाँ पे मैं स्टिचिंग कर लिया था, उसके बाद फिर थोड़ी देर बाद कियान उठ गया। कियान के उठने के आधा एक घंटे बाद मैंने उसको नहला दिया। एक्चुअली उसकी तबीयत थोड़ी ख़राब थी तो डॉक्टर के लेके जाना था। फिर उसको मैंने सोचा फटाफट से उसको नहला देती हूँ, डॉक्टर के लेके जाना है तो डॉक्टर गुस्सा करता है बिना नहाए अब उसको लेके आते हैं तो।
एक्चुअली उसको फीवर था, हम सोचते हैं फीवर है तो नहीं नहलाना चाहिए, जबकि डॉक्टर मना करते हैं कि फीवर है तो ज़रूर नहलाना चाहिए। बच्चे का टेम्परेचर उससे डाउन हो जाता है, ठीक रहता है। और यहाँ पे मैं उसको कोकोनट का ऑयल लगा रही थी, मैं पूरी बॉडी पे उसको ऑयल ही लगाती हूँ, कोई लोशन या कोई क्रीम नहीं लगाती। और यहाँ पे देखना ये हाथ छुड़वा रहा था, ये बिल्कुल भी नहाने में भी ऐसे ही परेशान करता है और जब इसको ऑयल लगाती है ऐसे ही परेशान करता है, रोता है। और इसको पाउडर डलवाने का इतना शौक है, बहुत शौक है, उठा के पाउडर खुद ही डालना शुरू कर देता है। और देखना जैसे ही मैं पाउडर डालना शुरू किया, इसको जैसे मर्जी आप जैसे मर्जी आप इसको करवा लो, वैसे ही कर लेगा ये देखना। बड़े आराम से बिल्कुल भी नहीं रोता है। पाउडर जब तक पाउडर डालते हैं तब तक ये चुपचाप बैठा रहता है, लेकिन उसके तुरंत बाद देखना कैसे भाग पकड़ पकड़ के इसको कपड़े पहनाने पड़ते हैं, तेल लगाना पड़ता है। और यहाँ पे देखो हम सब इसके इसके साथ लगे हुए हैं ताकि आराम से कपड़े डाल लें। ये इसके पापा ये हम ना एक मेले में घूमने गए थे, वहाँ पे एक मास्क ऐसे ही अच्छा लगा। अच्छा क्या लगा ऐसे ही तेजू बोला मुझे लेना है तो हम ले आए। तो इसको डॉक्टर के लेके जाना था तो बोल रहे थे सैंडल डाल लो। और इसके नेल्स एक्चुअली कल मैं कट कर रही थी, एक हाथ के इसने कट करा लिए, दूसरे हाथ के रोने लग गया, नहीं कट कराए। तो मैंने छोड़ दिए, फिर मैं सोच रही थी अभी कट कर लूँ। इसके पापा और तेजू इसको बार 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 इसको इंगेज कर रहे थे कि ताकि ये भूल जाए। और फिर मैंने इसके दूसरे हाथ के बड़ी मुश्किल से नेल्स कट किए। फिर फिर ये बार बार उठ के भाग रहा था कि मुझे ले चलो, बाहर जाने को बड़ा तैयार होता है, बड़ा खुश होता है बाहर जाके। चाहे इसको भूख भूख प्यास भी लगी हो तो भी ये बाहर घूमता ही रहेगा, इसको भूख प्यास नहीं याद आएगी। यहाँ पे इसके पापा चले गए तो ये बहुत रोने लगे कि मैं रह गया, मुझे जल्दी से जाना है। तो इसके पापा बोले थोड़ा दूध पिला दो, मैं दूध पिला के उसको दे दिया, वो डॉक्टर के चले गए थे, तेजू भी और ये सब चले गए थे। तो फिर मैंने सोचा चलो घर पे है नहीं, मैं फटाफट अपना काम निपटा लेती हूँ। एक्चुअली घर पे कोई नहीं होता तो बड़ा इजीली काम निपट जाता है और जल्दी भी हो जाता है। तो बेडशीट थोड़ी गंदी हो गई थी, हो गए थे इसको दो तीन दिन बिछाए हुए, इस मौसम में ना बड़ी जल्दी ख़राब से हो जाते हैं कपड़े, मैंने सोचा चेंज कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ना सीट बिछाई हुई है, जो मैट्रेस है उसके लिए सीट मैंने मंगा रखी है, क्योंकि छोटा बच्चा है कुछ गिरा देता है, कई बार डायपर नहीं लगाया होता, टॉयलेट वगैरह भी कर देता है। तो इसके लिए मैंने सीट मंगा रखी है ताकि मैट्रेस बिल्कुल साफ़ सुथरे रहें। तो उसी में थोड़ी सिलवटें आ जाती हैं, उसको सेट कर रही थी और काम वाली आती है, झाड़ू पोछा करती है, उससे पहले मैं फटाफट से जो मेरा रहता है कि मैं वो काम निपटा लेती हूँ। बाहर बारिश आई थी तो कपड़े मैंने अंदर डाल दिए थे, वो सूख गए थे तो मैंने सोचे इकट्ठे करके रख देती हूँ, बाद में उनको फोल्ड कर दूँगी।
काम वाली आएगी तो फिर उससे पहले मैं झाड़ पोंछ का जो भी काम है वो फटाफट से निपटा लूँ। तो इतनी देर में जैसे ही मैं कर रही थी, बस वो करके ही हटी थी इतनी देर में आ, मेरी काम वाली भी आ गई। <laughs> ये बड़ी सही है, मुझे बहुत अच्छे से काम करती है और बड़ा ही अच्छा इसका बिहेव है, बड़ा शांत स्वभाव के साथ काम करती है। तो काम करके चली गई थी, थोड़ी देर बाद मैंने खाना बनाना शुरू किया, इनका आने का टाइम हो गया था तो मैंने सोचा भूख लगी होगी, काफ़ी टाइम हो गया था तो मैंने सब्ज़ी बनानी शुरू कर दी। तभी कोई आ गया, फिर चाय बनाने लगी मैं, एक साइड मैंने चाय चढ़ा दी, एक साइड मैंने सब्ज़ी चढ़ा दी। इतनी देर में फिर हस्बैंड आ गए, हस्बैंड बोले मुझे भी चाय पीनी है, फिर मैंने उनके लिए थोड़ा और एक कप चाय का पानी एक्स्ट्रा डाला। तो चाय वाय मैं बना रही थी, एक साइड सब्ज़ी बन रही थी, नहाना भी बाकी था। मैंने सोचा सब्ज़ी बना देती हूँ, सब्ज़ी बन जाएगी, रोटी वगैरह रोटी ही डालनी होती है वो तो नहाने के बाद भी बन जाएगी। तो बस चाय वाय मैंने चढ़ा के सब्जी वब्जी बन गई थी तो देख के फिर मैं नहाने चली गई थी मैं थोड़ी देर बाद। आजकल अदरक वाली चाय अच्छी लगती है, लेकिन आजकल ये बारिश जो हुई है ना, इतनी तेज़ बारिश हुई है, इसमें सारी सब्जियाँ इतनी महँगी हो गई है, बहुत ही महँगी हो गई है। टमाटर तो बस कभी आते हैं कभी नहीं आते। कोई ऐसी सब्जी हो जिसमें टमाटर के बिना बननी ही नहीं है सब्जी, तो ही उसके लिए टमाटर आते हैं। अदरवाइज़ तो जो टमाटो प्यूरी आजकल मार्केट में, आजकल तो टमाटो प्यूरी भी मार्केट में नहीं मिल रही, तो वही हमने ला के रखी हुई है। जैसे दाल वगैरह या कोई तरी वाली सब्जी बनाई है तो उसमें टमाटो प्यूरी डालते हैं, और जो सब्जी बिना उसके बनती है टमाटर के, जैसे भिंडी हो गया, तो ऐसी ही एक दो सब्जी और वो मैं ले लेती हूँ, उसमें टमाटर की इतनी ज़रूरत नहीं होती, तो बिना टमाटर के बना लेते हैं। यहाँ सब्जी मेरी बन गई थी, मैंने आज शिमला मिर्च और पनीर बनाया था, तो एक टमाटर था वही डाल दिया था मैंने। इसके बाद मेरी क्या हुआ, मैं ना फ्रिज में वो रखने चली गई जो सामान यहाँ रखा था, और जब तक आई मैं भूल गई कि मैंने चाय की गैस तेज़ की हुई है और चाय मेरी निकल गई। और जब चाय और दूध निकलता है, भगवान बहुत गुस्सा आता है, मतलब परेशानी बढ़ जाती है, काम बढ़ जाता है। और अगर नीचे तक चाय दूध निकल आए तो काम बहुत बढ़ जाता है, बहुत फैल जाता है। फिर चाय वाय डाल के मैंने इसके बाद गैस तुरंत साफ़ की। एक्चुअली अगर बाद में गैस साफ़ करती हूँ तो वो सूख जाता है, साफ़ करना बड़ा ही मुश्किल होता है। ये अभी गिल्ला था, अच्छे से आराम से ईज़िली ये साफ़ हो गया। तो मैंने गैस वैस साफ़ करने के बाद इनको चाय दे दी थी, चाय पी ली थी। फिर मैं नहाने चली गई थी इनको चाय वाय देने के बाद। यहाँ पे देखना कितना स्पीडली काम कर, यहाँ पे कियान आ गया था बीच में, रोने लग गया, कहने लगे गोद में ले लो। तो उसको रहता है किचन में कि बस गोद में लेके ही काम करें।
तो यहाँ पे मैं नहा के आ गई थी, सब्ज़ी मेरी बन गई थी एक साइड करके। फिर मैं रोटी बनाने की तैयारी कर रही थी, तवा ववा धो के रख दिया। फिर मैंने सोचा तब तक आटा गूंद लेती हूँ। एक्चुअली मैं आटा ताज़ा ही गूंदती हूँ, चाहे मुझे दो रोटी बनानी है, चार रोटी बनानी है। वैसे तो ताज़ा ही आटा गूंदते हैं, पर कभी कभार होता है ना, जैसे सुबह सुबह रोटी बनानी है तो चलो दोपहर का भी दो रोटी बनानी है तो गूंद के रख देती हूँ, क्या बार बार गूंदना। लेकिन इस मौसम में मैं अगर दो रोटी जब बनानी है तो दो का ही गूंदूँगी। कभी कभार एक रोटी, दो रोटी का आटा बच जाता है तो भले ही मैं फ्रिज में रख दूँ, अदरवाइज़ तो मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि जितनी रोटी बननी है उतना ही मैं आटा लगाऊँ, इससे ज़्यादा ना लगाऊँ। तो यहाँ पे मैंने फटाफट आटा लगा दिया था, मुझे प्यास लग गई, फिर मैंने एक गिलास पानी पिया। यहाँ पे मैं बैठ के पानी पी रही हूँ। एक्चुअली मुझे किसी ने बताया था कि खड़े होके कभी पानी नहीं पीना चाहिए, इससे घुटनों में दर्द होता है। तो उसके बाद से मैं बैठ के ही पानी पीती हूँ। फिर मैंने सोचा लंच बना रही हूँ तो सैलेड वैलेड थोड़ा सा काट लेती हूँ। ज़्यादा तो कुछ नहीं था, सिर्फ खीरा ही था। मैंने इसमें खीरे काट लिए थे और काट ही रही थी तो यहाँ पे मम्मी आके पूछने लगे कुछ काम है तो मैं करा देती हूँ। तो मैं नहीं रहने तो कुछ ऐसा काम तो है नहीं, रोटियाँ डालनी है, फटाफट डाल देती हूँ और आप लोग खा लो। तो फिर फटाफट उनको खाना डाल के मैंने दे दिया था। वो खाने खाने बैठ गए थे सब, तो उनको मैं साथ ही साथ बना रही थी और साथ ही साथ डाल के भी दे रही थी और वो खा रहे थे। तो यहाँ इसके बाद सबने जब खाना खा लिया तो मैंने भी खाना खा लिया। मोस्टली मैं क्या करती हूँ कि गैस वैस सब साफ़ करके उसके बाद खाना खाती हूँ, लेकिन आज मैंने पहले खाना खा लिया तो उसके बाद फिर किचन में जो सामान फैल रखा था, आटा वाटा रोटी बनाई थी, वो सब मैंने साफ़ किया। तो इसके बाद फिर साफ़ वाफ करके और मैं बाकी कामों में लग गई थी जो दूसरे मेरे बचे हुए थे। तो ये मेरी पानी की बोतल है, जो मिट्टी के घड़े होते हैं वैसे वाली, उन्हीं से वो बोतल ली हुई है। इसके बाद सब काम निपट गया था तो सब सो गए थे, कियान भी सो गया, तेजू भी सो गया और हस्बैंड भी सो गए थे। तो मैं भी लेट गई थी थोड़ी देर, लेकिन मेरे को नींद नहीं आई। फिर मैं उठ के दूसरे कमरे में आ गई। फिर मैं यहाँ पे अपना जो मैंने सूट स्टिच करने थे वो मैं निकालने लगी। देखा कि जो मैंने कटिंग आज करने वो मैं निकाल के रख देती हूँ। यहाँ पे मैं लेस दिखा रही थी तो लाइट में आ नहीं रही थी, तो मैंने जो लाइट थी वो मेन लाइट वो बंद करके छोटे वाली लाइट जलाई, उसमें ये दिख रही थी। ये सूट के साथ जो सूट स्टिच करने आए हैं उनके साथ दे के गए हुए हैं, ये अटैच करनी है। जब स्टिच हो जाएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी। मल्टी कलर में लेस थी, बड़ी अच्छी, आजकल बड़े अच्छे अच्छे डिज़ाइन आए हुए हैं। और ये पर्ल्स थे और इसमें स्टोन्स लग, लगे हुए थे। तो और भी दो चार सूट थे जो मैंने आठ तारीख को देने थे स्टिच करके, तो मैं वही निकाल के लेके आई थी कि कौन कौन से मैंने स्टिच करने हैं। कटिंग तो एकदम से नहीं होएगी, जो होएगी एक दो आज मैं कटिंग करके रख लूँगी कल, क्यों एक्चुअली ना सूट कटिंग हो जाते हैं तो अगले दिन स्टिच करना इजी होता है। मैं अगले दिन उनको स्टिच कर लेती हूँ। और अगर कटिंग नहीं हुए होते तो स्टिच करने में बड़ा ही आलस आता है। कटिंग हुए होते हैं तो सिर्फ स्टिच ही रहता है कि सिर्फ स्टिच करने हैं।
तो काम थोड़ा कम हो जाता है। तो यहाँ पे मैं ये सूट दिखा रही थी, एक लड़की का सूट आए हुए थे, ये काफ़ी सूट आए हुए थे। तो ये ऑर्गेंजा का सूट था, बड़ा ही प्यारा सूट था, पीच कलर में था, इस पर पर्ल्स में वर्क था और इसके साथ वाइट लेस थी, जो क्योंकि इसके स्लीव्स पे कोई डिज़ाइन नहीं था तो उस पर अटैच करनी थी। तो वो भी मैं आपको दिखाऊँगी जब स्टिच हो जाएगा। और एक ये रस्ट कलर का सूट था, प्योर मसलिन क्लॉथ में, मुझे बहुत अच्छा लगा ये सूट। इसका कलर भी बहुत अच्छा था और ना ही हैवी था, ना तो इसमें कढ़ाई थी और सिर्फ ब्रश ब्रश पेंट जो आता है वो वाला इसमें वर्क था, तो मुझे अच्छा लगा। तो ये मैं साइड में निकाल के रखे हुए थे कि मैंने जब कटिंग करूँगी तो मुझे याद रहेगा कि कौन सा मैंने कटिंग करना है, तो कौन सा मैंने बनाना पहले बनाना है। तो वही मैं निकाल दी थी, देखती हूँ आज हो गई तो आज कटिंग करूँगी, वरना कल करूँगी। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करती हूँ गाइस। तो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करो। और <laughs> यहाँ पे बाद में मैं दिखाने लगी, मैंने एक्चुअली एक ये आ, किट ली हुई थी, बहुत पहले मैंने ली थी। तो इसका ना ये मुझे अच्छी लगी थी, लेदर में थी, तो इसका ना कहीं कहीं से कलर फेड हो गया था, ख़राब होना शुरू हो गया था। तो बैठे बैठे दिमाग में कलाकारियाँ सूझती रहती है देखो। फिर मैंने अमेज़न से ये पर्ल्स मंगाए और ये इस पर अटैच लगा रही थी मैं, तो कुछ दिन तो लगाए, फिर आलस आने लगा, बीच में छूट गया, पूरी हुई नहीं, वो मैंने छोड़ के रख दिया। जब कभी पूरी करूँगी तो वो भी मैं आपको दिखाऊँगी। और ये मैं वो सूट सुबह स्टिच किया था वो मैं दिखा रही थी, ये रात स्टिच करके सोई थी तो थोड़ा सा बचा था, सुबह मैंने कंप्लीट किया था और ये उससे पहले स्टिच किया था। ये ऑफ शोल्डर मैंने कमीज़ बनाया हुआ है, तो बड़े प्यारे लगते हैं, ये भी थोड़ी डिजाइनर सी फैंसी सी लुक देते हैं, विदाउट स्लीव ऑफ शोल्डर। ये इसके साथ पैंट था, नीचे ये जो कमीज का है वो मैंने कपड़ा अटैच करके इसके पैंट बना दिया था। छोटी मोटी डिटेलिंग से थोड़ा डिज़ाइन अच्छा निकल आता है, अच्छे लगते हैं पहनने में। तो बस वही थोड़ा बहुत मैं कर लेती हूँ, कुछ ज़्यादा तो नहीं। और यहाँ पे देखना गाइस, मेरे आज बाल धोए थे और जब भी बाल धोती हूँ बहुत सारे टूटते हैं। और पर ऐसा मैं बालों में कुछ खास करती भी नहीं हूँ, पर फिर भी बहुत जब से कियान कियान के होने के कुछ महीने तक तो बिल्कुल ठीक थे बाल, लेकिन अभी ना दो तीन महीने से बहुत ज़्यादा बाल टूट रहे हैं, बहुत ही कम हो गए हैं। वैसे ही ग्रोथ कम है तो अब टूट टूट के बिल्कुल ही ख़त्म हो रहे हैं। और थ्रेडिंग बनाने को हो रखी थी, अपर लिप्स बनाने को हो रखे थे, टाइम ही नहीं लग रहा था। तो चलो गाइस, मिलते हैं अगले व्लॉग।